नमस्कार किसान भाइयों, ये आप देख सकते हैं पापा जी powerene ferguson की वीडियो बना रहे हैं। ये 51 मॉडल है और ये अंकल जी अभी से बंद करेंगे।
एंटिक चीज़ है बहुत। और अच्छा अगर कोई मतलब कोई इसका दीवाना आ जाए तो बेच दोगे ना? भाइयों दीवाने लोग भाई अपने घर रहे हैं ये ना बेचे बिल्कुल भी। सांप ना ढला दी उन्होंने तो। मैं तो सोच रहा था किसी भाई को दिलवा दूँ लेकिन मना कर दी भैया। अच्छा
तो जी नमस्कार जी, अंकल जी आपका परिचय जी।
मेरा नाम दुष्यंत है जी जिला मेरठ तहसील मवाना गाँव Rahavti.
जी जी, तो अंकल ये कौन सा मॉडल है?
ये इक्यावन मॉडल है जी।
अच्छा जी, तो ये आपने उस टाइम पे जो आपके दादा परदादा रहे होंगे उस टाइम पे, आप तो खैर बहुत बाद में आए जी, तो उन्होंने कितने का लिया था जी ये?
ना जी हमारा क्या मतलब? ये नौ हज़ार रुपये का लिया था जी।
तो ऐसा मानो जैसे आज के नौ लाख रुपए।
बजी अब आप, आप गुणा भाग आप ही कर लो।
हाँ हाँ ना बिल्कुल बिल्कुल, मुझे अंदाज़ा हो रहा है क्योंकि मैं इनमें एंटीक आइटमों में घूमता रहता हूँ काफ़ी।
हाँ जी।
तो ये आपको दिल ही लगा हुआ है इस ट्रैक्टर से, आज भी बिल्कुल चालू हालत में है।
हाँ जी। बिल्कुल चालू हालत में चाहे जहाँ ले जाओ।
तो जी इसके साथ में मतलब यही आया था पहले तो ट्रैक्टर के साथ में बहुत सामान आया करते थे।
इसकी एक छोटी हैरो आई थी एक ट्रॉली आई थी एक टिलर आया था।
तो जी इसके साथ में एक ट्रॉली आई थी हैरो और
एक एक टिलर कंप्रेसर हवा भरने का
जी और अच्छा टूल्स वगैरह सब फुल आए थे।
ये सामान आया था जी। हाँ जी टूल भी आया था लेकिन मेरे तो याद से पहले पहले जो कुछ थे अब एक एक चाबी बच रही है इसके साथ में।
तो तो किसान भाइयों तो किसान भाइयों आप जो है आपने देखा हमारे अंकल जी ने बताया कि इसके साथ में उस ज़माने में इतने सारे सामान आए थे जो किसान को कोई चीज़ खरीदनी ना पड़े बाहर से, और ट्रैक्टर चलता रहे।
खुल जाएगा भाई। देखिए इसके इसके ये चाबी आई थी साथ में मेड इन इंग्लैंड से।
तो किसान भाई आप देख सकते हैं ये जो है मेड इन इंग्लैंड की चाबी है। ज़्यादातर इसी तरह के बोल्ट इस ट्रैक्टर में हुआ करते थे।
हाँ इसी तरह के ये देखो
मतलब आप देख सकते हैं दोनों साइड में ऐसे बोल्ट दिए गए थे कि दोनों साइड से खोल दे ये।
ये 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 देखो।
ये आप देख सकते हैं ये दोनों तरह से फिट बैठती थी बिल्कुल। तो यही चाबी थी और भी थी जी?
बस बस हम बताइए इसी का पता है इतनी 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 लंबी जानकारी हमें भी नहीं है।
अच्छा जी, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
जो हमारे सामने मौके पर वो बताइए।
तो किसान भाइयों अब आप देख सकते हैं, तो जी ये जब आया था ये डीजल में ही था?
पेट्रोल में था जी powerene पेट्रोल।
अच्छा पेट्रोल में था जी। तो अब ये डीजल में है?
अब डीजल में आ जी।
अब डीजल में है। तो किसान भाइयों आप देख सकते हैं समय के हिसाब से ट्रैक्टर में चेंज आ गए, इन्होंने अपने हिसाब से भी चेंज करवा लिए। अब आप इससे गन्ने डालते हैं जी?
गन्ने डाले हैं यहाँ
अच्छा गन्ने डालो। और वैसे कोई एम्प्लीमेंट टीलर वगैरह?
टीलर भी चला ले ईख ईख भी जोते हैं।
तो किसान भाइयों आपने देखा ये इससे जो है टीलर चलाते हैं, ईख की गन्ने की जुताई करते हैं, क्योंकि इसमें ग्यारह के टायर हैं अपोलो के बिल्कुल नए।
ईख बाबा भी है।
तो किसान भाई आप देख सकते हैं। तो जी ये आपने अपोलो वालों से ही मंगवाए?
ये मंगाए थे जी एक महीने की बुकिंग में आए थे ग्यारह का टायर जब मार्केट में नहीं आ रहा था।
जी जी हाँ, अब तो खैर ग्यारह का कम आता है। तो किसान भाई आपने देखा अगले टायर जो हैं इसके वो मोटरसाइकिल वाले हैं और ये ईखों की जुताई करते हैं। तो इसमें इन्होंने अपने हिसाब से कुछ चेंजेस करवाए जो आज के ज़माने में चाहिए हैं। और आप देख सकते हैं ट्रैक्टर काफ़ी अच्छी हालत में है, नई बैटरी है ट्रैक्टर पे।
और ट्रैक्टर जो है सेल में नहीं है बिल्कुल भी। आप देख सकते हैं सीट, एंटिक सीट है इसकी, वही पहले वाली। टूल बॉक्स बहुत अच्छा लगा हुआ है। ट्रैक्टर जो है बस पेंट नहीं है ट्रैक्टर पे, बाकी ट्रैक्टर फुल्ली जो है ओरिजिनल है और ट्रैक्टर काफ़ी अच्छी हालत में है। तो किसान भाइयों, ट्रैक्टर आपको ज़रूर अच्छा लगा होगा। Please like, share and subscribe. धन्यवाद, जुड़े रहिए। अच्छा जी, नमस्कार जी। तो किसान भाइयों, एक बात रह गई थी जो अंकल ने मुझे अभी बताई है। अंकल बताइए इसके छावे के बारे में।
छापा तो जीवन में से मिला ही नहीं जी कभी।
अच्छा, हमेशा भारी खड़ा हुआ।
बाहर ही रहा बस अब साल दो साल तो रहने लगा आज छाप
तो किसान भाई आप देख सकते हैं ये जो एक बहुत अच्छा दुबार है, काफ़ी बड़ा लंबा। तो इसकी कितनी लंबाई होगी जी दुबार की लंबाई चौड़ाई?
इसकी होगी जी
करीब चालीस फुट लंबा है।
चालीस फुट लंबा होगा ये।
और ऊंचाई भी किसान भाइयों पंद्रह फुट से कम नहीं है और चौड़ाई भी इसकी कम से कम बीस फुट है, बीस बाईस फुट। तो किसान भाइयों अब आप देखो सन 2020 में इसे छावा मिला है और उससे पहले ये कैसा भी मौसम हो भारी खड़ा रहा। लेकिन आप ये देख सकते हैं ये लोहा कैसी क्वालिटी का होगा।
डेंट नहीं है आज तक।
सीट ये देखिए घट्टू नहीं हुए जो थे जहाँ के जहाँ वैसे ही, डेंट नहीं है, आप देख सकते हैं किसान भाइयों।
मरगाड़ में भी आज तक डेंट नहीं है। कहीं भी कहीं भी कुछ नहीं है।
ये एक बहुत ही रेयर बात है कि ट्रैक्टर पूरी ज़िंदगी बाहर खड़ा रहा, अब आके इसे एक दो साल से ही छावा नसीब हुआ है जो इन्होंने इंतजामात करे हैं इसके लिए। और ट्रैक्टर कमाल की बात यह है कि इसकी बॉडी में ना गलावट है ना घट्टू है। अगर पेंट भी करवाएंगे तो सिर्फ पेंट का ही खर्चा है, कहीं कोई डेंटिंग नहीं करवानी, कुछ नहीं करवाना। तो ये हैंडल से भी स्टार्ट हो, हो, होता था।
कर रहे थे वो हमने खोल दिया।
अच्छा अच्छा, वो जुगाड़ खोल दिया किसान भाई, ये पहले हैंडल से भी स्टार्ट होता था।
वो powerene वो powerene वाला तो सिस्टम यहाँ से था वो वो तो सिंगल था।
जी जी बिल्कुल जी
फिर हमने इसमें गरारी घंटे लगवा दिया था।
जी
इसकी एक जीटर वाली वाल थी यहाँ ऐसे यूँ घुमाया किर्लोस्कर इंजन की दुनिया और बाहर डाल दी।
जी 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 बिल्कुल बिल्कुल। तो किसान भाइयों आपने जो देखा कुछ चेंजेस इन्होंने अब करे, कुछ जो है चीज़ पहले थी वे हटवा दी गई हैं, लेकिन ट्रैक्टर जो है आज के हिसाब से डीजल में चल रहा है, दो सिलेंडर इंजन है, नई बैटरी रखी है, बॉडी में कहीं कोई गलावट नहीं है, आगे से पीछे तक फुली ओरिजिनल ट्रैक्टर है। पहले पेट्रोल में था, अब डीजल में है, इंजन वही है। तो किसान भाई आप देख सकते हैं ट्रैक्टर बहुत ही ज़्यादा अच्छी हालत में है, इतना पुराना होने के बावजूद भी। 51 मॉडल है जी, इक्यावन इक्यावन मॉडल है।
हाँ जी।
तो किसान भाइयों वीडियो जरूर आपको अच्छी लगी होगी, please like share and subscribe. धन्यवाद, जुड़े रहिए।